आपको पढ़ाएँगे सेवन्थ क्लास की जो हिंदी की बुक है वसंत भाग दो, उसका चैप्टर नंबर सेकंड दादी माँ, ठीक है? तो देखिए, क्योंकि ये हिंदी की है, ये लोग, आप लोग इसे अच्छे से पढ़ सकते हैं तो इसमें मैं आपको इसकी समरी बताऊँगी। उसके बाद पहले समरी बता के फिर आपको क्वेश्चन आंसर समझाऊँगी, जो इसके शब्दार्थ है उसको एक्सप्लेन करूँगी, ठीक है? तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। तो ये इस चैप्टर का क्या नाम है? दादी माँ। जैसा कि आपको चैप्टर के नाम से ही पता चल रहा है कि इसमें लेखक या लेखिका जो भी इसको लिखने वाले राइटर हैं, फ़िलहाल तो इसको लिखने वाले शिव प्रसाद सिंह हैं, यानी कि लेखक हैं, तो वो अपनी दादी के बारे में बताएँगे। उनकी कुछ बातें, कुछ ऐसी यादें जो बहुत अच्छी हैं, जो लेखक को बहुत पसंद है, वो आपके साथ वो इस वक्त शेयर करेंगे, है ना? तो चलिए हम लोग देखते हैं कि इसमें क्या बता रहे हैं। तो देखिए यहाँ लिखा है, इस पार्ट में लेखक ने अपनी दादी के बारे में बताया है कि वे कितनी दयालु थी और कितने अच्छे स्वभाव की थी और उनका अच्छा स्वभाव ही उनको घर में और बाहर दोनों जगह लोकप्रिय बनाए हुए था। ठीक है, ये रही लेखक की दादी माँ की तस्वीर जो कि बनाई है लेखक ने। ठीक है, अब इसमें लेखक अलग अलग तरह की बातें बताता है। पहले सबसे पहले लेखक अपनी बीमारी के बारे में बताता है कि जब मैं, जब भी मैं बीमार होता था तो मुझे मेरी दादी ही संभालती थी, यानी जब मैं दादी पास आता था तभी मुझे चैन मिलता था, या मैं ज़रा भी बीमार हो जाता था तो मेरी दादी सबसे ज़्यादा चिंतित हो जाती थी, वो हमेशा ख्याल रखती थी। इसके अलावा क्योंकि देखिए पहले ज़माने में जो गांव वगैरह हुआ करते थे उसमें डॉक्टर इतने नहीं होते थे, तो घरेलू नुस्खों से ही इलाज किया जाता था, है ना। तो वही बात बता रहे हैं कि किस तरह से जब लेखक या कोई भी बीमार होता था तो दादी जो है काफ़ी सारी बीमार दवाइयों के नाम जानती थी, पचासों किस्म की दवाइयों के उन्हें नाम बताते। तो अगर कोई भी बीमार होता तो सबसे पहले दादी माँ जाती थी, फटाफट उसका माथा छूती थी, हाथ पकड़ती थी, जिससे उन्हें सब पता चल जाता था कि इसे भूत है या क्या परेशानी है। सारी परेशानियां वो बता सकती थी कि इसे मलेरिया हो गया है या बुखार है या पेट में दर्द है, अगर पेट में दर्द है तो किस कारण है, सारी चीज़ें दादी माँ बता दिया करती थी। ठीक है, तो इस तरह से हमने ये जाना जब लेखक की तबीयत ख़राब हुई और किस तरह से दादी माँ जो है वो इलाज करना भी जानती थी, क्योंकि गांव में जनरली जो बूढ़े लोग हुआ करते हैं ना वो इस तरह से इलाज करते। इसके अलावा अब यहाँ पे एक इन्होंने दूसरा वाक़या भी बयान किया है, दूसरा किस्सा ये बयान किया है कि एक रामी थी, रामी की जो चाची थी उनका नाम था धन्नो। ठीक है, तो वो आ, कुछ पैसे दादी जी से उधार लेके गई थी और वो चुका नहीं पाई थी। ठीक है, तो एक दिन लेखक क्या देखता है कि दादी जो है उनके धन्नों के ऊपर बहुत ज़्यादा बिगड़ रही हैं, बहुत गुस्सा कर रही हैं और ये कह रही हैं कि तूने अभी तक मेरे पैसे वापस नहीं करे हैं। और धन्नो जो है चुपचाप सर झुकाई खड़ी और ये कह रही है कि जैसे ही फसल कटेगी मैं आपको दे दूंगी, है ना।
उसके बाद अगले दिन क्या देखता है लेखक कि अभी तो दादी माँ डांट रही थी, अगले दिन दादी जो है उसको आशीर्वाद दे रही है। वो बड़ा मतलब आश्चर्यचकित हो जाता है कि दादी अभी तो डांट रही थी और मतलब कल तो डांट रही थी और आज आशीर्वाद दे रही है। तो वो मतलब पूछता है धन्नो से कि धन्नो धन्नो क्या हुआ तुम्हें, मतलब दादी डांट रही थी और आज आशीर्वाद कैसे दे रही है? तो कहते हैं क्योंकि पता है दादी तो भगवान है, दादी बिल्कुल देवता समान है। दादी ने पिछले पैसे भी माफ़ कर दिए मेरे, यानी जो मैंने पिछला कर्ज लिया था वो दादी ने माफ़ कर दिया है। और उसके अलावा मेरी बेटी की जो शादी है उसके लिए उन्होंने और पैसे दिए, दस रुपये और भी दे दिए मुझे कि लो ये खर्च कर लेना, है ना। तो इस तरह से क्या पता चलता है, ये सारे वाक़ये ये बताते हैं कि उनकी दादी का स्वभाव कितना अच्छा और कितना दयालु था, है ना। आजकल तो लोग मतलब सिर्फ अपने मतलब पे ही याद करते हैं एक दूसरे को। ठीक इसी तरह से एक जगह अपने बारे में बताते हैं कि किस तरह से विवाह का समारोह था जब, तो लेखक की तबीयत ख़राब हो गई थी जिसकी वजह से दादी ने उसको वहीं सुला दिया था। अच्छा, उसमें एक समारोह होता है रत जगे का, ठीक है। तो रत जगे का वर्णन करते हुए लिखते हैं कि उसमें सारे जो कलाकारी होती है उसमें कुछ डांस वगैरह नौटंकी वगैरह चलती है, जिसमें सारे दृश्य यानी जितने भी पात्र होते हैं हीरो हीरोइन सब औरतें ही निभाती हैं सारे कैरेक्टर्स, ठीक है। तो वो चुपचाप वहाँ लेटा देख रहा था, एकदम ही से उसे हंसी आ गई होगी, क्योंकि जब औरतों का वहाँ पे प्ले होता है तो उसमें <clears throat> सॉरी उसमें आदमियों का जाना मना होता है। अब वो तो वहाँ छुपा हुआ लेटा हुआ था, दादी नहीं लेटा रहा था उसे। तो जब उसको हंसी आ गई तो औरतों को पता चल गया कि अच्छा जी यहाँ पे आप सब छुपे हुए हैं, तो दादी ने फ़ौरन उन्हें बचा लिया, है ना। तो इस तरह से क्या है कि दादी का जो स्वभाव था वो बहुत अच्छा था। उसके बाद वो प्यार भी बहुत करती थी, ज़रा ज़रा सी बातों पे मतलब आ, उनके उनको रहम भी आ जाता था, उनको मोहब्बत भी आ जाती थी और ज़रा ज़रा सी बातों पे वो गुस्सा भी हो जाती थी। एंड में लेखक ये बताता है कि किस तरह से आज मुझे अपने चाचा जी का ख़त मिला है, चाचा जी का पत्र मिला है, जिसमें ये लिखा है कि या देखिए ये लिखते हैं लिख कि आज केशव भैया का मुझे ख़त मिला, यानी उनके भैया है उनका पत्र मिला है, जिसमें उन पढ़ते हुए उनके हाथ काँप रहे हैं और उन्हें विश्वास नहीं हो रहा है। उसमें ये लिखा है कि दादी जी अब इस दुनिया में नहीं रही हैं। दादाजी जब उनके मर गए थे, दादाजी का जब उनकी डेथ हो गई थी, तो उसके बाद से दादी जी क्योंकि अकेली हो गई थी, इसीलिए दादी ज़्यादातर पूजा पाठ में ही ध्यान रखती थी। अब देखिए यहाँ पे यही चीज़ इन्होंने बता दी है कि दादी अब इस दुनिया में नहीं रही है। ये सुन के लेखक को बहुत ज़्यादा मतलब तकलीफ़ हुई, बहुत दुख हुआ, उसे उसे विश्वास ही नहीं हो रहा था कि इतने अच्छे व्यक्ति को भी भगवान अपने पास बुला सकता है। कहते हैं ना अच्छे व्यक्ति को भगवान ज़्यादा जल्दी बुला लेता है। तो देखिए यहाँ आपके लेखक का नाम भी आ गया शिव प्रसाद सिंह, ठीक है। तो इस तरह से ये आपकी स्टोरी जो है ख़त्म होती है। इसमें सिर्फ और सिर्फ बहुत छोटी सी शॉर्ट में स्टोरी और कहने का सिर्फ अर्थ इतना सा है कि आज लोगों की सोच, मानसिकता बदल चुकी है, लेकिन पहले ज़माने में लोग कितने अच्छे हुआ करते थे, अपने तो अपने आस पड़ोस लोगों की भी बहुत ज़्यादा मदद करते थे। इसमें भी दादी अपने बच्चों की भी मदद करती है। दादाजी ने जो कंगन बना के दिए थे, वो बच्चों को दे देती है कि लो बेटा तुम खर्च कर लो, तुम अपने लिए कुछ बना लो, है ना? जो पैसे तुम्हारे रह गए हैं उनको चुका दो। तो इस तरह से इसमें इन्होंने अपनी दादी जी की सारे व्यक्तित्व को पेश किया है। चलिए अब यहाँ देखिए आपके कुछ कहानी दिए गए हैं, कहानी से कुछ कहानी से अलग इस तरह से आपके प्रश्न दिए गए हैं। तो ये अनुमान और कल्पना कीजिए, भाषा की बात, ये सारे क्वेश्चंस मैं आपको करवा देती हूँ। चलिए तो क्वेश्चन आंसर्स को पढ़ लेते हैं। देखिए अभ्यास प्रश्न दिया गया है कहानी से। तो पहला प्रश्न लिखा है कि लेखक को अपने दादी माँ की याद के साथ साथ बचपन की और किन किन बातों की याद आ जाती है। तो किन किन बातों की याद आ जाती है कि देखिए यहाँ पे आप पूरे क्वेश्चन से ही लिख लेंगे कि निम्नलिखित घटनाओं की याद आ जाती है, जैसे कवार के महीने में बदबूदार पानी में नहाने की, रामी की चाची जो धन्नो थी उनके जो उन्होंने पैसे लिए थे उसको डांटने की और फिर कर्ज माफ़ कर देते हुए आशीर्वाद देने की, है ना। किशन भैया का जब ब्याज बढ़ गया था तो किस तरह से उन्होंने उनको पैसे दिए थे या पिताजी को मुसीबत में मदद की थी, ये सारी बातें उन्हें याद आ जाती हैं। उसके बाद अगला प्रश्न आपको लिखा है, दादी की मृत्यु के बाद लेखक के घर की आर्थिक स्थिति खराब क्यों हो गई थी? तो आप यहाँ से लिख लेंगे, दादी की मृत्यु के बाद लेखक के घर की आर्थिक स्थिति इसलिए खराब हो गई थी क्योंकि लेखक के पिताजी ने दादी माँ के मना करने पर भी खूब धन संपत्ति खर्च की थी। यानी दादी ने मना करा, उसके बावजूद लेखक के पिताजी ने खूब खर्च करा। ठीक है, अब आपका यहाँ अगला क्वेश्चन लिखा है कि तीसरे नंबर का क्वेश्चन, दादी माँ की स्वभाव, दादी माँ का जो स्वभाव था उसका कौन सा पक्ष आपको सबसे अच्छा लगता है और क्यों? तो ये देखिए यहाँ लिखा है दादी माँ के स्वभाव से के सबसे अच्छे पक्ष मुझे जो लगते हैं वो ये है कि वो दूसरों की मदद करती थी, समय असमय सब, मतलब जब भी चाहे समय हो चाहे ना हो, लोग अगर परेशान होते थे तो वो हमेशा सबकी मदद करती थी। तो लिखेंगे कि वो ज़रूरतमंदों के पैसे देकर मदद करती थी, है ना, और अगर पैसे नहीं मिलते थे समय पे तो डांट देती थी, कभी कभार कर्जा भी माफ़ कर देती थी और दोबारा मदद करने लगती थी। ठीक है, उसके बाद अभी आपके कहानी से आगे के प्रश्न दिए गए हैं। तो यहाँ पे देखिए पहला प्रश्न लिखा है कि आपने इस कहानी में महीनों के नाम पढ़े, कवार, आषाढ़, है ना, माघ, तो इन महीनों के में मौसम कैसा रहता है आपको बताना है। तो देखिए कवार में कैसा रहता है, यहाँ लिखा है कि वर्षा ऋतु होती है। ठीक है, यहाँ देखिए लिखा है वर्षा ऋतु का पहला महीना होता है। ये देखिए यहाँ पे आपको सारे महीनों के नाम जो भी है उनके बारे में बता दिया गया। इसी तरह से ये आपका दूसरा प्रश्न है, तो आप इसको देख लेंगे, क्योंकि देखिए ये प्रश्न जो है ये अक्सर टीचर्स देती नहीं है करने को, सिर्फ अभ्यास के प्रश्न ही कराए जाते हैं और कविता के जो या पाठ के अंदर के क्वेश्चन होते हैं वही पढ़ाए जाते हैं, कहानी से आगे का प्रश्न कम ही पढ़ाए जाते हैं। लेकिन मैं आपको इसलिए दिखा रही हूँ कि अगर मान लीजिए कभी कोई टीचर आपको देते हैं तो आप आसानी से कर सकते हैं यहाँ से। ठीक है, इसके अलावा ये देखिए अनुमान और कल्पना, ये क्वेश्चन भी बहुत कम ही दिए जाते हैं, लेकिन क्योंकि हो सकता है कभी टीचर आपको दे दें तो इसलिए ये क्वेश्चंस भी मैं आपको दिखाई दे रही हूँ। आप लोग यहाँ से पढ़ के आसानी से वीडियो को पाउज करके कर सकते हैं। जो भी आपको क्वेश्चन करना हो आप इस वीडियो को पाउज करें और इसको कर ले आसानी से। ठीक है, यहाँ देखिए सारे क्वेश्चन आपको दिए हुए हैं।
तो आप इस तरह से आसानी से लिख लेंगे। चलिए तो देखिए ये पूरा होता है आपका। तो आज की वीडियो को हम लोग यहीं खत्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगले चैप्टर के लिए आप लोग हमारी वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि जैसे ही मैं अगला चैप्टर अपलोड करूँ तो सबसे पहले आपको मिले। इसके अलावा सिक्स से लेके ट्वेल्थ तक मैं सारी उर्दू के चैप्टर्स भी पढ़ाऊंगी, इंग्लिश भी आपको पढ़ाऊंगी, time to time chapter upload करती रहूँगी। तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करना ना भूलें। चलिए, thank you for watching.